दोस्तों नमस्कार, इस वीडियो में हम एक टेक्स्ट एडिटिंग ट्रिक्स के बारे में बात करने चाह रहे हैं। जब भी आप कभी टेक्स्ट एडिटिंग एम एस वर्ड में करेंगे तो आपके सामने बहुत बार ऐसी सिचुएशन आएगी जहां पर आपको पता रहता है कि सामने कोई गलत शब्द लिखा गया है। जैसे यहाँ इस वाक्य में आप देख सकते हैं, गंगा पानी से हाथ नहीं धोते। तो हम जानते हैं कि ये जो गंगा पानी लिखा है, पानी की जगह क्या होना है, यहाँ पर जल होना है। पानी और जल पर्यायवाची हैं, लेकिन फिर भी गंगा जल से बात थोड़ा सा सेंस ज़्यादा अच्छी बनती है बजाय गंगा पानी के। तो अब हमें क्या करना होगा, अगर आप इस वाक्य को ठीक करना चाहें तो आप एडिटिंग के दौरान इसे ठीक करेंगे। ऐसी मिस्टेक एडिटिंग में या टेक्स्ट एंट्री के दौरान होती रहती है, तो आप इसे ठीक करने के लिए क्या करेंगे, पानी को डिलीट करेंगे और उसके बाद जल लिखेंगे। दोस्तों यहाँ पर हमें अगर एक शब्द की बात है तो हम ऐसा बहुत जल्दी कर सकते हैं, लेकिन कई बार बहुत बड़ा सेंटेंस या पूरा पैराग्राफ या बीच-बीच में से डिलीट भी करना है और उसकी जगह पर नया भी एंटर करना है, तो ऐसा करने के लिए हम कीबोर्ड में एक की का यूज करते हैं जिसका नाम है इंसर्ट। जी हाँ दोस्तों, इंसर्ट की। इंसर्ट की आप कीबोर्ड से प्रेस करेंगे तो उसके बाद आप जितने भी करेक्टर टाइप करेंगे उतने करेक्टर आगे के उसके साथ डिलीट होते चले जाएंगे, यानी ओवर टाइप मोड में चला जाएगा। यहाँ पर देखिए, अगर मैं जल लिखता हूँ, यहाँ पर मैंने लिखा जल, तो आप देखिए जल आ गया, पानी अब इसके बाद डिलीट करना होगा। ये बिल्कुल कॉमन तरीका है जिसको आप यूज में करते हैं। बजाय आप इसके वापिस मैं इस तरह आता हूं, आप कीबोर्ड से इंसर्ट की प्रेस कर दीजिए। जब आप इंसर्ट की प्रेस करेंगे तो यह ओवर टाइप मोड में चला जाएगा। इसके बाद आप जैसे ज लिखा तो पानी का प चला गया, ल लिखा तो आ की मात्रा चली गई, और इसके बाद आप एक स्पेस कर दें या आप डिलीट की प्रेस कर दें तो डिलीट भी होगा और आपका काम बन जाएगा। दोस्तों इसमें अगर आप उतने करेक्टर टाइप करते हैं जितने आपको डिलीट करने हैं तो अपने आप ये रेशो एक बराबर आ जाती है। अदरवाइज आप फिर इंसर्ट को हटा करके फिर से टाइप कर सकते हैं। इंसर्ट की से ही ओवर टाइप मोड ऑन होगा, इंसर्ट की से ही ओवर टाइप मोड ऑफ होगा। यानी आप चाहते हैं कि आप स्पेस बार प्रेस करें और आगे के अक्षर जो है स्पेस बार से डिलीट हो, तो ऐसा करने के लिए आप क्या करें, इंसर्ट मोड को ऑन कर दें। अपने कीबोर्ड पे बने डिलीट होम एंड के साथ बने इंसर्ट की को प्रेस करें एक बार, फिर आप स्पेस भी करेंगे तो आगे के सारे करेक्टर स्पेस से ही डिलीट होते चले जाएंगे। ऐसा बहुत बार देखने को मिलता है जब हम डिलीट भी करना चाहते हैं और नया टेक्स्ट इंसर्ट भी करना चाहते हैं तो आप इंसर्ट का यूज करें। बहुत आसान है। अगर आपके कीबोर्ड में, आपके सिस्टम में, एम एस वर्ड में आपके या ऑप्शन काम नहीं कर रही है तो इस ऑप्शन को एक्टिवेट करने के लिए आप क्या करें, फ़ाइल में जाएँ, फ़ाइल के बाद आपने ऑप्शन में जाना है और यहाँ पर एडवांस्ड में जाकर के आपने पहले ही एडिटिंग ऑप्शन में आने वाली इस ऑप्शन को use the insert key to control over type mode के आगे टिक कर देना है। बाय डिफ़ॉल्ट ये अनचेक्ड होगी, आप इसको चेक कर दें, उसके बाद आप ओके कर दें। उसके बाद आप देखेंगे कि आपका इंसर्ट की काम करेगा। जैसे जल को हटाना है तो एक बार हम कर रहे हैं, जैसे आप चाहते हैं जल की जगह पानी आए तो आप प प्रेस करेंगे, आ करेंगे, नहीं करेंगे। ये डिलीट भी हुआ, टाइप भी हुआ, इसमें कोई डिलीट की यूज नहीं की है। इसी तरह से आप पानी की जगह आप जल चाहते हैं तो ज लिखा, ल लिखा, पहले दो करेक्टर पानी के चले गए, उसके बाद आप आगे के करेक्टर को डिलीट की से डिलीट कर सकते हैं। आपका आधा काम टाइप करने से हुआ, आधा काम आपने उसके बाद किया। इससे आप एडिटिंग में कम समय में अपनी एफिशिएंसी ज्यादा बढ़ा सकते हैं। दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो please like, subscribe and share the channel.